आप हम पहले से बिफोर टाइम पर्चा लेकर रखेंगे और आप जिनको लेकर आएंगे यह पर्चा उसी का निकलेगा आपके पर्चा की नहीं होना चीए जिनको आप उठाएंगे किसी को भी आप उठाएंगे इस्त्री पुरुष बाहर से भीतर से सामने चेयर पर बैठे उनमें से आंगे से पीछे से किसी को भी एक पर्चा को आप हमारे पास हम पहले से पर्चा लिख लेते हैं विफोर टाइम फिर आप जिनको लेकर रहेंगे उन्हीं का यह पर्चा में लेका और हमें भी पुंदिल घंडी है लंदनवालों से हार जाए हम कोई भगवान नही है लेकिन ये बेहन जी उन्हीं को उठाएंगी जिनके बारे में पर्चा लिखा होगा दियर सिस्टर फाइनल अब एक बात और आप इनको लेकर आए आपको व्यक्ति बदलना तो नहीं है आप व्यक्ति बदलोगे पर्चा अपने आप बदलता रहेगा बोलिए अभी टाइम है बाद में मत कहना कि हम गलती कर गए फाइनल लॉक कर दिया जाए इनी को लेकर रहा है कंपूटर महास है फाइनल मैं तो आप मानती है कि इनके बारी में पहले से लिख लिख चुके होंगे अच्छा मानने लगी इतनी जल्दी अभी तो पत्ते खुले भी नहीं अभी तो इनको बुला ले हम इनके साथ में जो भी वह आशकते हैं तो आप अजये माइकल लेलू हम लोगों मेरी वर मेरी पती की तव्याथ अची नहीं रेती है मुझे चैंसर है अटी की भी नहीं है और पैसे की तंगी है अब हमारा प्रच आप पढ़ो नहीं हम पढ़ेंगे आप इस दीकाओं तो कि हम पढ़ेंगे तो अपने हिसाब से आपके पास में टोटल तीन लिफाफी हैं चौथा पेज अलग है एक में अपने मन की सकुंतला की नाम की समस्या लेकर आए हैं कैंसर रोग है तीसा स्टेज पार कर गया गाठों में दिक्कत है असरहिनीय दर्द होत तो बाबा बागेश्वर ने लंदन में भी अपने चीर परिचित अंदाज में ताल ठोक दी है वह अंग्रेजों के भी परचे धड़ा धड़ वहां पर बना रहे हैं तो आपको बता दें कि एक लड़की को संस्य था कि बाबा अपने दर्वार में प्री प्लांटेट और जो तुम्हारी मर्जी हो उशी को आप पुला कर स्टेज पर ले आओ और यह परचा उशी का होगा तब उस लड़की को बाबा ने चलेंज दे दिया और बाबा ने परचा बना कर लिख कर अपने पास रख लिया और उस वह लड़की चली जाती हैं पंडाल में जहां प बाबा बताते हैं कि आपकी जो परच हैं उसके अंदर तीन परची हैं और एक परचा अलक्षी हैं उसमें उन्होंने बताया उसके आर्थिक इस्तिती को लेकर उसकी बीमारी को लेकर और उसके पती को लेकर कि वह सरापीता है उसे परिशान करता है तो बाबा ने सब उसके मन की बात बता देते हैं अपने शित्ति के बलव से अपने बजरंग बली के किरपा से अप सब है सभी हैалार रह गए तो आपको इस वीडियो में कैसा लगा देखकर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं बाबे बागिश्वर को मानते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जई बागिस्वर सरकार जरू लिखें और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद